नमस्कार and welcome to Study Glows my dear friends. मैं हूं Prashant Mavani. I hope you all are doing good. हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी साहब दो दिनों के लिए वाराणसी की यात्रा पर गए हैं। I am sure आप जानते होंगे कि वाराणसी जो है वो उनकी पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्यूएंसी है। दोस्तों, आज की जो डिस्कशन है, इस डिस्कशन में हम दो प्रश्नों का जवाब ढूंढने का प्रयास करने वाले हैं। नंबर वन कि ये Viksit Bharat Sankalp Yatra जो है वो क्या है, एंड नंबर टू कि Kashi Tamil Sangamam जो है उसके साथ जुड़ी हुई डिटेल्स या फिर Kashi Tamil Sangamam जो है ये क्या है, इसको हम समझने वाले हैं। लेटेस्ट अपडेट्स जो आई है वो यही है कि प्राइम मिनिस्टर जो है वो वाराणसी पहुंचे। वहां पर जो बारकी ग्राम सभा है जो सेवापुरी डेवलपमेंट ब्लॉक में पड़ती है, तो यहां पर वो पहुंचे और इसके साथ साथ यहां पर उन्होंने 37 प्रोजेक्ट्स जो हैं उनका फाउंडेशन स्टोन रखा, जिनको हम कहते हैं ना कि शिलान्यास किया, तो वो चीज उन्होंने वहां पर की है। और ये 37 प्रोजेक्ट्स जो हैं ये वाराणसी और पूर्वांचल रीजन में एग्जीक्यूट किए जाएंगे और ये प्रोजेक्ट्स जो हैं इनकी कीमत है 19,155 करोड़ रुपीस, राइट। अब दो बड़े इवेंट्स जैसे मैंने आपको बताया, एक है Viksit Bharat Sankalp Yatra and the second one is Kashi Tamil Sangamam. Kashi Tamil Sangamam जो है ये इस साल का जो है this is the second edition. इसका मतलब यह है कि 2022 में जो Kashi Tamil Sangamam हुआ था that was the first edition. तो चलिए शुरुआत करते हैं Viksit Bharat Sankalp Yatra से। बेसिक डिटेल्स को अगर हम देखें तो ये जो पूरी यात्रा है ना, ये सरकार के द्वारा इसको कंडक्ट किया जाता है, ये गवर्नमेंट का एक इनिशिएटिव है और याद रखिए ये पूरे देश में इसको चलाया जाएगा। इसका जो मेन लक्ष्य है वो यही है कि सेंट्रल गवर्नमेंट की जो फ्लैगशिप स्कीम्स हैं, जैसे कि आयुष्मान भारत, उज्ज्वला योजना, पीएम सुरक्षा बीमा, पीएम स्वनिधि और बहुत सारी ऐसी जो सेंट्रल स्कीम्स हैं, तो इन स्कीम्स की अवेयरनेस क्रिएट करना और इसके साथ साथ ये देखना कि ये सारी स्कीम्स जो हैं इनका इंप्लीमेंटेशन जो है वो कैसे हुआ है। तो ये जो पूरी यात्रा है इसके चार बड़े लक्ष्य हैं। नंबर वन, जो वल्नरेबल लोग हैं, राइट, जो पिछड़ा पिछड़े हुए लोग हैं, जिनको सरकारी स्कीम्स की काफी ज्यादा जरूरत रहती है, जिनको सरकारी स्कीम से बहुत ज्यादा लाभ मिलता है, मदद मिलती है, तो ऐसे एलिजिबल जो लोग हैं उन तक पहुंचना, और खास करके वे लोग जो एलिजिबल हैं लेकिन अभी तक उनको ये स्कीम्स के लाभ नहीं मिले हैं, तो इन तक ये सारी इंफॉर्मेशन पहुंचाना, इन जनरल अवेयरनेस जो है वो क्रिएट करना इन सारी स्कीम्स के बारे में, और जो बेनिफिशरीज हैं जिन्होंने ये अलग अलग स्कीम्स जो हैं उसमें पार्ट लिया और इन स्कीम्स के माध्यम से उनको जो भी बेनिफिट्स हुए, तो उनकी पर्सनल स्टोरीज, उनके जो एक्सपीरियंसेस हैं, तो ये सारी चीजें जो हैं वो शेयर करना, और इसी के साथ साथ जो पोटेंशियल बेनिफिशरीज हैं तो उनका एनरोलमेंट करवाना। तो ये चार बड़े लक्ष्य जो हैं वो इस Viksit Bharat Sankalp Yatra के हैं, ठीक है। अब ये जो स्कीम है ये यूनियन गवर्नमेंट, यूनियन मिनिस्ट्रीज और स्टेट गवर्नमेंट की जो मिनिस्ट्रीज हैं दोनों मिलकर, इनके दोनों के एक्टिव इन्वॉल्वमेंट से इसको पूरी यात्रा जो है उसको एग्जीक्यूट किया जा रहा है। झारखंड का जो खुंती है, यहां से प्राइम मिनिस्टर साहब ने फिफ्टींथ नवंबर को इसको लॉन्च किया था। इस यात्रा की शुरुआत जो है वो कहां से हुई थी, ऐसा प्रश्न जो है वो आपको अलग अलग एग्जामिनेशंस में पूछा जा सकता है, खास करके जो स्टेट लेवल की एग्जामिनेशन होती है स्टेट पीसीएस में, और झारखंड की तैयारी कर रहे हैं आप झारखंड पीसीएस की, तो ऐसा प्रश्न आ सकता है कि झारखंड के किस क्षेत्र से ये जो Viksit Bharat Sankalp Yatra है उसका लॉन्च जो है वो प्राइम मिनिस्टर ने किया था। तो याद रखिए इट इज खुंती, जो आपकी स्क्रीन पर आप देख सकते हैं, right, Khunti. Now dear friends, fifteenth, sorry, sixteenth December जो है तो सिक्सटीन दिसंबर को प्राइम मिनिस्टर मोदी साहब ने राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, तेलंगाना, मिजोरम, ये पाँच राज्य जो हैं यहाँ पर भी इसको लॉन्च किया। अब सिक्सटीन दिसंबर को इसलिए क्योंकि एज यू नो कि ये जो स्टेट्स हैं तो यहाँ पर इलेक्शंस भी हुए और क्योंकि यहाँ पर इलेक्शंस थे तो मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट जो है वो यहाँ पर लगा हुआ था, जिसको हम आचार संहिता कहते हैं, तो ये लगी हुई थी। तो इसकी वजह से ये पाँच राज्यों में इसको लॉन्च नहीं किया गया, लेकिन जैसे इलेक्शंस खत्म हो गए तो अब ये पाँचों राज्य जो है तो इनमें भी इनको लॉन्च किया गया है। प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो की वेबसाइट पर अगर आप जाएँगे तो you will find this thing कि एक महीने के अंदर ये यात्रा जो है ये लगभग लगभग ढाई करोड़ सिटीजन्स तक पहुँची है और 68,000 ग्राम पंचायत जो हैं वहाँ तक ये यात्रा पहुँच गई है। दो करोड़ से ज्यादा इंडिविजुअल्स जो हैं उन्होंने ये Viksit भारत संकल्प लिया है। बेसिकली ये जो यात्रा है तो इसमें आप एक प्लेज या फिर एक संकल्प ले सकते हैं, राइट। आपको एक फॉर्म है वो फिलअप करना है गवर्नमेंट की वेबसाइट पर, राइट, और जो स्कीम्स हैं उस पर आपको एक फॉर्म फिल करना है और फिर आप वेबसाइट से सर्टिफिकेट जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं। तो आप ऐसा एक प्लेज जो है, एक शपथ जो है वो ले सकते हैं, एक संकल्प ले सकते हैं। और दो करोड़ जितने बेनिफिशरीज जो हैं जिनको गवर्नमेंट स्कीम्स का लाभ मिला है तो उन्होंने अपने एक्सपीरियंसेस जो हैं ये मेरी कहानी मेरी जुबानी इस इनिशिएटिव के तहत अपने एक्सपीरियंसेस जो हैं वो शेयर किया है। मोदी साहब ने ये Viksit Bharat Sankalp Yatra के बारे में ये बताया कि it is a touchstone for me, right. उन्होंने कहा कि ये एक गेज की तरह काम करेगा, मुझे पता चलेगा कि जितनी चीजें मैंने बताई, जितने जो स्कीम्स हमने लॉन्च की, क्या ये सारी स्कीम्स जो हैं वो बेनिफिशरीज तक पहुँची हैं, अगर पहुँची है तो कितने लोगों तक पहुँची है, कितने लोग बाकी हैं, ये सारी चीजों का एक गेज जो है ये Viksit Bharat Sankalp Yatra से मुझे मिल जाएगा। उन्होंने ये भी कहा कि Viksit Bharat Sankalp Yatra जो है it is a big dream, it is a big resolution and we have to fulfil this resolution with our own efforts. हमें मेहनत से, एफर्ट से ये एक बड़ा सपना जो है कि हमारे देश को हमें एक विकसित देश में तब्दील करना है, तो इसके लिए हम सबको एफर्ट जो है इसमें करने पड़ेंगे। So that's basically everything about Viksit Bharat Sankalp Yatra. याद रखिए ये एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अब दूसरा इंपॉर्टेंट टॉपिक है Kashi Tamil Sangamam, इसके बारे में बात कर लेते हैं। चलो, तो ये जो संगमम है तो ये इस साल का जो है this is the second edition, जैसे मैंने आपको पहले बताया। एंड ये जो संगमम है या फिर संगम आप इसको कह सकते हैं, तो नॉर्थ इंडिया और साउथ इंडिया के बीच में कहीं ना कहीं लोगों को लगता है कि एक डिवाइड है, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है। अगर कोई लेट्स से थोड़ा बहुत डिवाइड है भी तो हमें ये चीज याद रखनी है कि नॉर्थ और साउथ जो है ये दोनों हिस्टोरिकल हैं और दोनों बहुत ही एंशिएंट सिविलाइजेशंस हैं, राइट। ये पूरा हमारा देश जो है उसका ही पार्ट है ये दोनों, लेकिन दोनों में कुछ यूनिकनेस है। तो ये जो यूनिकनेस है, ये जो हिस्टोरिकल और सिविलाइजेशनल यूनिकनेस है और ये यूनिकनेस जो है नॉर्थ और साउथ की, इन दोनों के बीच में कनेक्शन भी है।
तो यही कनेक्शन जो है इस, इसको सेलिब्रेट करने के लिए ये संगम जो है इसको लॉन्च किया गया है। तमिलनाडु और वाराणसी के बहुत सारे कल्चरल ग्रुप्स जो हैं वो काशी में परफॉर्म करने वाले हैं। पीआईबी की वेबसाइट पर अगर आप जाएँगे then you will find कि ये जो संगम है इसका मेन लक्ष्य है कि people to people contact programme जो है वो और ज्यादा बढ़े। इसके साथ काशी और तमिलनाडु के लोगों के बीच में बॉन्ड्स जो है वो और ज्यादा स्ट्रॉन्ग हो, और इसके साथ ये काशी और तमिलनाडु जो है ये दोनों लर्निंग और कल्चर के एंशिएंट सिविलाइजेशंस रहे हैं, एंशिएंट पिलर्स रहे हैं, तो ये दोनों सेंटर्स जो है वो एक दूसरे के साथ अच्छी तरीके से इंटरेक्ट करें, तो ये सारी चीजों को लेकर ये काशी तमिल संगम जो है इसको लॉन्च किया गया है। It aims to bring these two traditions of knowledge and culture closer together. जैसे मैंने आपको बताया कि ये दोनों कल्चर, ये जो, जो दोनों सेंटर्स हैं, ये दोनों पिलर्स जो हैं नॉलेज के और कल्चर के, तो इनको और ज्यादा नजदीक लाने का प्रयास जो है वो है काशी तमिल संगमम। इसके साथ ancient intellectual, cultural, spiritual, artisanal connection जो है दोनों के बीच में, इसको और ज्यादा रीडिस्कवर करना है और, और ज्यादा मजबूत करना है, ये भी इसका एक मेन लक्ष्य है। रही बात अरेंजमेंट्स की, तो आप देखिए अलग-अलग प्रकार के स्टॉल्स जिसमें आपको art and culture, handlooms, handicrafts, cuisines और दूसरे जो स्पेशल प्रोडक्ट्स हैं तमिलनाडु के और काशी के, तो वो डिस्प्ले किए जाएँगे। इसके साथ सेमिनार्स होंगी, डिस्कशंस, लेक्चर्स और ये अलग-अलग सब्जेक्ट्स पर literature, ancient text, philosophy, spirituality, music, dance, drama और इसके साथ साथ जो मॉडर्न इनोवेशंस हुए हैं, बिजनेस एक्सचेंजेस, एडटेक और नेक्स्ट जनरेशन टेक्नोलॉजीज, ये सारी अलग-अलग चीजों पर सेमिनार्स, डिस्कशंस, लेक्चर्स जो हैं वो कंडक्ट किए जाएँगे, राइट। एंड, uh, दोस्तों दूसरी जो चीज है वो ये है कि जो डेलीगेट्स हैं, खास करके जो तमिलनाडु के अलग-अलग एरियाज से जो डेलीगेट्स आएँगे, तो इसमें जो students का डेलीगेट्स हैं उसका नाम है गंगा। बहुत ही इंटरेस्टिंग नाम है, टीचर्स को यमुना ग्रुप, uh, का नाम दिया गया है, प्रोफेशनल्स को गोदावरी, स्पिरिचुअल मेंबर्स जो हैं उनको सरस्वती, अ, फिर जो फार्मर्स हैं और आर्टिसंस हैं तो उनको नर्मदा नाम दिया गया है, राइटर्स को सिंधु, ट्रेडर्स और बिजनेसमैन जो हैं उनको कावेरी ये नाम दिया गया है। तो एज यू कैन सी कि हमारी जो अलग-अलग नदियाँ हैं, जो दोनों नॉर्थ और साउथ की इंपॉर्टेंट नदियाँ हैं, तो इनके नाम जो हैं वो अलग-अलग डेलीगेटेड जो डेलीगेट्स हैं, जो ग्रुप्स हैं उनको दिए गए हैं, right. So that's basically everything as far as this discussion is concerned. एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात दोस्तों, we have launched a new program. इसका नाम है लिमिटलेस लीडरशिप। ये प्रोग्राम मेरे द्वारा डिजाइन किया गया है। इस प्रोग्राम के साथ जुड़ी हुई सारी डिटेल्स आपको Study Glows के मोबाइल ऐप पर मिल जाएगी। अब दोस्तों ये जो लिमिटलेस लीडरशिप प्रोग्राम है, इसका विजन ये है, ये इस बात को अचीव करना चाहता है कि लीडरशिप एक ऐसी चीज है जिससे आप स्टेटस क्यो को चैलेंज कर सकते हैं। हमारे जीवन का कोई भी एस्पेक्ट ऐसा नहीं है जहाँ पर लीडरशिप ना हो, चाहे वो हमारी पर्सनल लाइफ हो, right, when I say personal I mean to say हमारी इंडिविजुअल लाइफ हो, हम किस प्रकार के विचार करते हैं, किस प्रकार का हमारा विजन है, कहाँ पर पहुँचना चाहते हैं, राइट, हमारे सारे अनुभव, उनको हम किस एंगल से देखते हैं, ये सारी चीजों में भी लीडरशिप जो है वो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। फिर जब पर्सनल लाइफ की बात करें, इन सेंस के हमारे परिवार के जीवन की बात करें, फ्रेंड्स एंड फैमिलीज की बात करें, उसमें भी लीडरशिप एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। और जब हम प्रोफेशनल लाइफ की बात करें तो वहाँ पर भी लीडरशिप जो है can help us a lot. In fact हम सबके अंदर लीडरशिप का पोटेंशियल रहता है। द राइट Thing to do is to unlock this potential. और अगर प्रॉपर टेक्निक्स आपको पता है, if you know how to unlock it, और अनलॉक के बाद ये जो नॉलेज है, ये जो आपका टैलेंट है, जो स्किल्स है, उनको इंप्लीमेंटेट इंप्लीमेंटेशन कैसे करें, ये चीज अगर आप एक बार सीख जाएंगे, you will become limitless. So do check out this course on Study Glows mobile app. This is Prashant Mawani. I'm signing off for now. I will see you soon. Till then, enjoy your studies. God bless you all. Jai Hind.